हेलो साथियों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel REVISION CLASSES में। साथियों, आप सभी को सबसे पहले संविधान दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ। आज का टॉपिक हम लोग का संविधान दिवस के ऊपर ही है, जिसमें बताएँगे कि संविधान दिवस क्यों मनाया जाता है, संविधान दिवस मनाने का क्या उद्देश्य है और संविधान बनाने में कितना समय लगा। इन्हीं चीज़ों को आज हम लोग बारीकी से समझेंगे, जो कि सभी परीक्षाओं में संविधान से प्रश्न पूछ लिए जाते हैं कि यह संविधान को कब अपनाया गया था और कब इसको <coughs> लागू हुआ, किसके, इसके वास्तुकार कौन थे, यह सब आज के इस वीडियो में जानेंगे। तो साथियों, आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक हमारे YouTube channel REVISION CLASSES पे नए हैं तो साथियों तुरंत सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि मेरी कोई भी नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे और आपको ज़्यादा से ज़्यादा लाभ पहुँचा सके। तो आइए साथियों देखते हैं। सबसे पहले है संविधान दिवस। संविधान दिवस मनाया कब जाता है? तो संविधान दिवस आज ही के दिन 26 नवंबर को मनाया जाता है, जिसको राष्ट्रीय कानून दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। राष्ट्रीय कानून दिवस कहिए या संविधान दिवस कहिए, यह 26 नवंबर को मनाया जाता है। उसके बाद है साथियों, यह अपनाया कब गया, संविधान को अपनाया कब गया था? तो संविधान सभा के द्वारा 26 नवंबर आज ही के दिन उन्नीस सौ उनचास को अपनाया गया तथा छब्बीस सॉरी छब्बीस जनवरी 1950 को, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को इसको अपनाया गया तथा 26 जनवरी 1950 को इसको संविधान सभा के द्वारा लागू कर दिया गया, जिसके तहत भारत जो है गणतंत्र हुआ। उसके बाद है साथियों, इसको बनाने में क्या समय लगा, संविधान को बनाने में कितना समय लगा? तो इसको बनाने में दो वर्ष ग्यारह महीने और अठारह दिन लगे। कितने लगे? दो वर्ष, जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है, दो वर्ष ग्यारह माह और अठारह दिन। यह जो है वर्ष 2015 में सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय ने हर साल 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान दिवस के रूप में मनाने के लिए भारत सरकार के निर्णय को अधिसूचित किया। यह जो है संविधान दिवस यानी कि राष्ट्रीय कानून दिवस कब से मनाया जाने लगा? तो यह 2015 में सामाजिक एवं अधिकारिता मंत्रालय के तहत सामाजिक एवं अधिकारिता मंत्रालय के द्वारा जो है भारत सरकार ने अधिसूचित किया इसको, तब से प्रत्येक साल 26 नवंबर को यह संविधान दिवस यानी कि राष्ट्रीय कानून दिवस मनाया जाने लगा। अब आइए साथियों, इसका उद्देश्य क्या है, संविधान दिवस मनाने का उद्देश्य क्या है? तो संविधान दिवस मनाने का उद्देश्य है भारतीय संविधान के महत्व पर जनता के बीच जागरूकता फैलाना, यानी कि भारतीय संविधान के बारे में बताना कि भारतीय संविधान में क्या-क्या प्रावधान रखा गया है, महिलाओं को क्या सुविधा दिया गया है, किस सेक्टर में कौन-कौन सी सुविधाएं दी गई है, क्या आपका अधिकार है, क्या आपका कर्तव्य बनता है, क्या नीति निर्देशक तत्व है, इन सभी चीज़ों को अपनाया गया है और इसका इसका वर्णन संविधान में किया गया है। उसके बाद है साथियों, संविधान के वास्तुकार डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के योगदान को याद करना। और क्यों, और इसका उद्देश्य क्या है? दूसरा उद्देश्य है कि संविधान के वास्तुकार जो थे बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी थे, उनका जो योगदान था इसमें संविधान निर्माण करने में, संविधान के वास्तुकारी करने में, उन्हीं को, उन्हीं की, उनको याद करने में, उनके इस योगदान को याद करने के लिए, लोगों के बीच जागृत करने के लिए इस दिवस को पंद्रह, दो हज़ार पंद्रह से पूर्ण रूप से मनाया जाने लगा। तो साथियों, अगर आज का एपिसोड आप सभी के लिए यूजफुल लगा हो तो फटाफट लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद। आज का दिन शुभ हो।